नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. Kurukshetra university के डिस्टेंस एजुकेशन के जो कोर्सेज़ हैं वो आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। इसमें मैं आपको कौन-कौन से कोर्सेज़ हैं ऑनलाइन प्रोवाइड करवाए जाते हैं, कैसे उनके एग्ज़ाम का मोड रहता है, क्या सिस्टम रहेगा, कब से उसके एडमिशन होंगे, क्या फ़ीस रहेगी, पूरी डिटेल इस वीडियो में दूंगा। डिस्टेंस एजुकेशन के जो नॉर्मल कोर्सेज़ रहते थे, जैसे कि पहले से आपके एडमिशन होते थे, उसका अगर जनवरी सेशन का शेड्यूल आपको देखना है या फिर जुलाई सेशन 2023 का शेड्यूल देखना है, उस पर मैंने डिटेल वीडियो पहले ही बना रखी है। डिस्टेंस एजुकेशन वाली प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। अगर किसी को डिस्टेंस या फिर प्राइवेट में एडमिशन का डिफरेंस जानना है तो वो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी। और अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कौन-कौन से कोर्स हैं जो आप डिस्टेंस एजुकेशन से ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। ऑनलाइन ही सब कुछ होगा, आपकी क्लासें ऑनलाइन लगेगी, आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो जो आज की न्यूज़ प्रिंट है आप देख लीजिए, इसमें आपके थ्योरी एग्ज़ाम है जो वो 70 नंबर के होंगे और जो प्रैक्टिकल या फिर इंटरनल असेसमेंट है वो 30 नंबर की रहेगी। 1 जुलाई से 31 अगस्त तक आप इसमें एडमिशन कर सकते हैं। और साथ ही साथ इन्होंने बताया कि रेगुलर सिक्स, रेगुलर जो कोर्सेज होते हैं उनके अकॉर्डिंग ही आपका जो है सेमेस्टर सिस्टम भी उन्हीं के अनुसार होगा। आपके भी एग्ज़ाम सेमेस्टर सिस्टम की तरह होंगे जो ऑनलाइन कोर्स हैं डिस्टेंस एजुकेशन के। और साथ ही साथ इसमें दिखाया गया है कि आपके जो लेक्चर हैं वो भी लाइव लगेंगे ऑनलाइन उसी साइट पर, और एग्ज़ाम भी आपके ऑनलाइन करवाए जाएंगे। और इसमें जो कोर्सेज़ रहेंगे वो 15 कोर्सेज़ यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करवाती है। मैं आपको दिखाता हूँ को, कौन-कौन से कोर्सेज़ रहेंगे। वो कोर्स हैं जो यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करवाती है, जैसे यूजी और पीजी में ये कोर्स रहेंगे आपके, और उसके बाद डिप्लोमा करना है, सर्टिफिकेट कोर्स करना है आपको, तो ये कोर्सेज़ आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। और साथ ही साथ इसमें कुछ अदर कोर्सेज़ भी अभी इंक्लूड करेंगी यूनिवर्सिटी, जैसे बीबीए, बीसीए, एमबीए इस प्रकार के, जब यूनिवर्सिटी को यूजीसी से परमिशन मिल जाएगी उसके बाद। और कहाँ पर इसका आपको अप्लाई करना है वो भी साइट बताऊंगा। और उसके बाद आपकी फ़ीस की डिटेल मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे जैसे बीए की तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये फ़ीस रहेगी, ऐसे ही बीकॉम की ये जो फ़ीस रहेगी आपकी सेमेस्टर सिस्टम के अकॉर्डिंग रहेगी। जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में आपको दस हज़ार रुपये पे करने हैं एडमिशन के, उसके बाद हर एक सेमेस्टर की फ़ीस जो है आपकी सेमेस्टर के अकॉर्डिंग जाएगी, आपको एकदम से ये फ़ीस पे नहीं करनी है। और उसके बाद अलग-अलग कोर्सेज़ की फ़ीस है, इसको मैं अपने इंस्टाग्राम पर डाल दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और उसके बाद आपके जो एडमिशन की डेट है वो यहाँ पे मैंने आपको वैसे तो स्टार्टिंग में दिखा दी है, 1 जुलाई से स्टार्ट हो जाएंगे 2023 से और 31 अगस्त तक आपके एडमिशन चलेंगे। उसके बाद आपकी जो विदाउट लेट फीस रहेगी 31/10 तक आप कर सकते हैं। उसके बाद आपकी लेट फीस लगना स्टार्ट हो जाएगी, जैसे ही आप देरी करते जाओगे उसी अकॉर्डिंग आपकी लेट फीस बढ़ती जाएगी। उसके बाद सेकंड इंस्टॉलमेंट भी इन्होंने बताई है कि कब आपको पे करनी है। और आपको अगर कोई भी इंक्वायरी करनी है तो आप इन नंबर पर या फिर इन ईमेल आईडी पर अपनी इंक्वायरी कर सकते हैं। और ऑनलाइन कोर्सेज़ की अगर आपको इंक्वायरी करनी है तो ये नंबर आपको इससे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और साथ ही साथ ये साइट रहेगी जहां पर आप ऑनलाइन कोर्सेज के लिए अप्लाई कर पाओगे डिस्टेंस के।
तो ये पूरी वीडियो थी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक share जरूर करना। धन्यवाद, जय हिंद।